नमस्कार साथियों, आप सबका स्वागत है मेरे educational channel educator of Delhi में। मैं आपके बीच में एक वीडियो लेके आया हूँ जो हमारे राजनीतिक चमचागिरी से जुड़ा हुआ है। जैसा कि आप सबको पता है कि चमचागिरी जो है वो आजकल बड़ी फेमस होती जा रही है और चमचागिरी एक ऐसा उपाय है, एक ऐसा शॉर्टकट है जिसके थ्रू आपको राजनीति में, विशेषकर राजनीति में, नौकरी में या आपके व्यवसाय में जल्दी से जल्दी सफलता मिल सकती है। तो ये एक चमचागिरी के ऊपर मेरा वीडियो है, इसको एक बार हम ध्यान से देख लेते हैं ज़रा। ये कोर्स है जो हम डिग्री कोर्स करवा रहे हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी से। तो दिल्ली यूनिवर्सिटी ने एक डिग्री कोर्स शुरू किया है चमचागिरी के अंदर। इसके अंदर आप चमचागिरी के सभी गुण सीख सकते हैं। एक आदर्श चमचा बनाने की शुरुआत हम करने जा रहे हैं। सभी क्षेत्र में कामयाबी सौ परसेंट निश्चित है अगर आप ये कोर्स कर लेते हैं। तो सभी राजनीतिक पार्टियों के लिए एक विशेष ऑफर भी है चमचागिरी के अंदर जो हम कोर्स करा रहे हैं उसके लिए। तो आइए शुरू करते हैं किस तरह का कोर्स है हमारी यूनिवर्सिटी जो करा रही है। उसका एक कर, एक बुकलेट है जो हमने बनाई है, एक प्रोस्पेक्ट जिसको आप कहते हैं। कहीं भी यूनिवर्सिटी के अंदर जाते हैं तो एडमिशन से पहले ऐसी एक बुकलेट आपके सामने परोसी जाती है। तो उसी तरह की कुछ बुकलेट हमने तैयार की है अपने कोर्स से जुड़ी हुई। तो आप जो भी लोग इंटरेस्टेड हो एक अच्छा चमचा बनने में, जो आप देखना चाहते हैं कि जैसे आजकल टिकट का मौसम चल रहा है और दिल्ली की राजनीति में टिकट के दावेदार अपनी भागदौड़ लगाने में लगे हुए हैं ऊपर से नीचे तक, तो उनके लिए एक विशेष ऑफ़र है हमारे पास कि अगर आप चमचागिरी करना सीख जाते हैं तो आप राजनीति के अंदर टिकट ज़रूर ले आएंगे। ये हमारा वादा है, हमारा दावा है। तो चमचों के लिए ही आजकल सब कुछ हरा हरा है, बाकी सबके लिए सूखा है। हर तरफ हर हरियाली चमचों के लिए ही है। तो चमचागिरी का कोर्स शुरू करते हैं। आइए, आप सबका बहुत स्वागत है मेरे educational channel educator of Delhi में। मेरा नाम मुकेश किरार है। हम बीच बीच में राजनीति से जुड़े वीडियो भी आपके बीच में लाते रहते हैं। तो उसी सीरीज़ में हमारा एक नया वीडियो है जो आज शुरू होने जा रहा है, चमचागिरी क्या है और कैसे की जाती है और क्यों ज़रूरी है। तो प्लीज़ मेरे चैनल को जिसने भी अभी तक सब शेयर नहीं किया है, कमेंट नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, वो सब्सक्राइब ज़रूर कर ले और अपने सभी जानने वाले दोस्तों रिश्तेदारों को शेयर कर दे और जो राजनीतिक की लड़ाई लड़ रहे हैं या राजनीति के अंदर है उनको ज़रूर शेयर कर दें, क्योंकि उनके लिए एक विशेष महत्वपूर्ण और इम्पोर्टेंट वीडियो है ये। इसको देखने के बाद ये निश्चित सफलता दिलाएगा आपको। बस आपको इसके सभी चमचागिरी के गुणों को सीखना ज़रूरी है। तो ये शेयर करते हैं अपने सभी जानने वालों को। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को। हमारा एक विशेष ऑफ़र सभी राजनीतिक पार्टियों के लिए। मैं एक बार फिर आपको कह दूं कि हमारा किसी भी राजनीतिक पार्टी से कोई संबंध नहीं है। हम किसी नेता विशेष को यहाँ पर टारगेट नहीं कर रहे हैं। हम केवल ऐसे लोगों में जागरूकता पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं जो किसी न किसी राजनीतिक पार्टी के कार्यकर्ता हैं और अपना राजनीतिक जीवन एक पार्टी के लिए जी रहे हैं। तो ऐसे ही राजनीतिक कार्यकर्ताओं को की बंद आंखों को खोलने का हमारा मकसद है कि उन सब के आंखों के आगे जो अंधकार छाया हुआ है उसको मिटा दें और एक उजाले का, एक ज्ञान का प्रकाश चारों तरफ फैल जाए। तो आइए शुरू करते हैं।
चमचा बनना बहुत ही कठिन काम है। लोग सोचते हैं चमचागिरी सबसे आसान काम है, पर चमचा बनना इतना आसान काम नहीं है। चमचा बनना बड़ा ही मुश्किल काम है। चमचा बनने के लिए आपको अपने ज़मीर को, अपनी बुद्धि को, अपने विवेक को, अपने आत्मसम्मान को सबको दाव पे लगाना पड़ेगा, तभी आप अच्छे चमचे बन पाएंगे। चमचे बनना इतना आसान काम नहीं है और हर किसी में ये विशेषता नहीं होती। कुछ लोगों में इतनी अच्छी विशेषता होती है कि वो इतनी अच्छी बटरिंग करते हैं, इतनी अच्छी चमचागिरी करते हैं कि वो ना कुछ होते हुए भी, वो जीरो होते हुए भी हीरो बन जाते हैं। तो चमचागिरी करना सीख लो दोस्तों, चमचागिरी में ही सब कुछ रखा हुआ है। तो आज का विशेष ज्ञान कि चमचागिरी ही सब कुछ है, बिना चमचागिरी के सब कुछ बेकार है। तो आइए शुरू करते हैं। जैसा आप फोटो में देख पा रहे हैं कि एक महिला बैठी हुई है और बहुत सारे नेतागण उसकी चमचागिरी में लगे हुए हैं, सबका अलग अलग स्टाइल है। तो चमचों का अपना अपना एक अलग स्टाइल होता है और सबका एक अलग तरीके का प्रेजेंटेशन ऑफ चमचागिरी होता है। तो आप उसको सीख लें, ज़रूर सीख लें। और जिनको चमचागिरी करने में दिक्कत आती है वो मेरा कोर्स ज्वाइन कर ले। मेरा कोर्स जल्दी ही शुरू होने वाला है, जिसमें हम विशेष चमचे तैयार करेंगे जो हर क्षेत्र में सफलता की निश्चित गारंटी देंगे आपको। तो आइए शुरू करते हैं। एक हमारा प्रोस्पेक्टस है चमचागिरी के शो, जो कोर्स है उसका। तो आइए ज़रा पढ़ लेते हैं दो लाइनों को। राजनीति में कोई वफादार नहीं होता, जो ना करे चमचागिरी वो हकदार नहीं होता। नेताओं की फितरत ऐसी कि जहां कोई नहीं अपना, ठोकर खाता है वो जो खुद समझदार नहीं होता। आदर्श और परामर्श की ऐसी की तैसी नहीं चलती, उसकी जो लवाड़ नहीं होता। कितने आए और कितने चले गए बंकर के जहर के बीच, नेता कैसा जिसके सिर इल्ज़ाम नहीं होता। महज चंद पैसों की खातिर सबको लूटते हैं ये शातिर, बैठकर खाते हैं इनमें कोई कामगार नहीं होता। चमचों के भी चमचे हैं तीखी इनकी भी बोल, चमचों के भी चमचे हैं तीखी है इनकी बोल, किंतु चमचा तो चमचा है ये दमदार नहीं होता। तो चमचों के लिए एक विशेष लाइनें थी। आइए शुरू करते हैं, अगले की तरफ चलते हैं। बुद्धिमान व्यक्ति कभी चाटुकार व्यक्ति से फ़र्क यह है कि बुद्धिमान व्यक्ति जन की बात करता है और चाटुकार व्यक्ति सिर्फ चमचागिरी की बात करता है। मुद्दा खोज के निकालो, बहकावे में मत आओ दोस्तों, चमचागिरी में ही सब कुछ है, चमचागिरी करते जाओ दोस्तों। चमचागिरी की हद है अगर इमरान खान किसी को नेता का नाम लेकर देशद्रोही, लेकिन मोदी का नाम ले तो मजबूत विदेश नीति, यही है गोदी मीडिया की सच्चाई। मत रहना चाहे चम दुश्मनों और जासूसों से बचकर, पर ज़रूर रहना दोस्तों ज़िंदगी में चापलूसों से बचकर। तो एक बहुत अच्छी सीख है कि चापलूसों से हमेशा बच के रहना चाहिए, लेकिन सफलता चाहिए तो चापलूसी करनी ही पड़ेगी।
जो कहता हूँ मुंह पर कहता हूँ, दिमाग में चापलूसी वाला मीटर नहीं लगवाया। कि जो कहता हूँ मुंह पर कहता हूँ, दिमाग में चापलूसी वाला मीटर नहीं लगवाया। मेरी तरफ देखकर लोग खुद जल खुद जल गए, मैंने किसी के पिछवाड़े में आग नहीं लगवाया। तो चापलूसों को चापलूस कहने से उनके पिछवाड़े में आग लग जाती है और फिर क्या हाल होता है तो आपको सबको पता है, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। लाख चापलूसी करके लोगों की नज़रों में खुद को बेहतर बनाने की कोशिश कर लो, पर एक बात याद रहे, खुद की नज़रों में तेरी औकात तुझे बेहतर पता है। चापलूसी और दलाली में केवल एक ही अंतर है, दलालों की कोई सीमा नहीं होती और चापलूसी की कोई उम्र नहीं होती। कुछ लोग दोनों भली बातें करना जानते हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो दलाली और चापलूसी दोनों करते हैं और राजनीतिक में तो ऐसे दलाल और चापलूस अधिक मात्रा में पाए जाते हैं और यही सफल होते हैं राजनीति के अंदर। चापलूस लोग आपको खुश तो कर सकते हैं, पर वही लोग एक दिन आपकी तबाही और बर्बादी का कारण भी बनते हैं। तो चापलूस लोग किसी नेता की चापलूसी करके उसको उसको खुश तो कर देते हैं, लेकिन एक दिन उसकी तबाही और बर्बादी का कारण भी ऐसे ही चापलूस लोग बनते हैं। चापलूसी करना कोई आसान काम नहीं है, हुनर चाहिए आदमी से कुत्ता होने के लिए। तो चापलूसी करने के लिए एक हुनर चाहिए कि आदमी को कुत्ता बनना पड़ता है। चापलूस करने के जैसे कुत्ते अपने मालिक के तलवे चाटते हैं, उस तरह से चापलूस भी अपने मालिक के तलवे चाटता है। और ये कला हर किसी में नहीं होती, किसी किसी विशेष आदमी में होती है। और जिनमें ये कला नहीं है, जिनको ये कला बढ़ानी है, वो हमारे चापलूसी का कोर्स आज ही ज्वाइन कर लें, वरना लास्ट डेट निकल जाएगी, फिर आप सबको दिक्कत होगी। तो अगर आपको टिकट चाहिए तो आज ये चापलूसी करना शुरू कर दें और हमारे कोर्स में एडमिशन ले लें। हम आपको एक बेहतर चापलूस बनाने की पूरी ट्रेनिंग देंगे, ये हमारा वादा है। नमक की तरह कड़वा ज्ञान देने वाला ही सच्चा मित्र होता है, मीठी बात करने वाले तो चापलूस होते हैं। चापलूस भी होते हैं। इतिहास गवाह है कि आज तक कभी नमक में कीड़े नहीं पड़े और मिठाई में तो अक्सर कीड़े पड़ जाया करते हैं। तो कड़वा एक बार अच्छा होता है, कड़वा जरूर होता है लेकिन अच्छा होता है, लेकिन मीठा तो हमेशा ही ख़राब होता है, उसमें कीड़े भी पड़ जाते हैं अगर वो समय के साथ उसको छोड़ दिया जाए तो। मनुष्य की सबसे बड़ी विडम्बना, उसे झूठी तारीफ सुनकर बर्बाद होना तो पसंद है, पर सच्ची आलोचना सुनकर संभलना मंजूर नहीं है। मनुष्य के साथ भी एक बुराई है कि वो झूठी चापलूसी सुनकर तो खुश हो जाता है, लेकिन असली बात सुनने के, आलोचना सुनने के उसके कानों में हिम्मत नहीं है। आजकल लोग दिल से दी हुई इज्जत से खुश नहीं होते, दिखावे की चापलूसी करने वालों से गर्व महसूस करते हैं। आजकल लोग जो हैं वो इज्जत से खुश नहीं होते, वो चापलूसी से खुश होते हैं, उनको चापलूसी बहुत ज़्यादा पसंद होती है। तो हमारे दिल्ली यूनिवर्सिटी के डिग्री कोर्स में एडमिशन ज़रूर लें, हम आपको एक बेहतर चमचा बनाने का वादा करते हैं। और अगर आप मेरे कोर्स में एडमिशन लेंगे तो श्योरली डेफिनेटली आप एक अच्छे चमचे बनेंगे, राजनीतिक जीवन और नौकरी दोनों क्षेत्रों में आपको सफलता हासिल होगी, ये हमारा वादा है आपसे। और सौ परसेंट फीस वापसी अगर आप बेहतर चापलूस नहीं बन पाए तो। और जो राजनीति में लगे हैं और टिकट पाने की कोशिश कर रहे हैं तो उनको भी ये कोर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि राजनीति में आजकल चमचों को ही टिकट मिल रहा है और जो चमचागिरी नहीं करता तो टिकट भी नहीं मिलता।
तो एजुकेटर ऑफ दिल्ली में आपका बहुत बहुत स्वागत है, बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने इतना समय दिया। आप देख रहे थे मेरे education channel educator of Delhi पर चमचागिरी से जुड़ा हुआ एक डिग्री कोर्स जो दिल्ली यूनिवर्सिटी ने शुरू किया है। तो प्लीज़ मेरे चैनल को अब तक जिसने सब कमेंट नहीं किया, शेयर नहीं किया और सब्सक्राइब नहीं किया, वो अपने सभी जानने वालों से सब्सक्राइब करा दें, अपने सभी व्हाट्सएप ग्रुपों में शेयर कर दें ताकि सब तक ये बात पहुंच सके, ये आवाज़ पहुंच सके जिसकी हमने मुहिम चला रखी है। तो आप जो है मेरे चैनल पर वीडियो पर कमेंट ज़रूर करें, क्योंकि आपके कमेंट से ही हमें मोटिवेशन मिलता है और नए नए वीडियो बनाने की इंस्पिरेशन मिलती है। इतने टाइम बाद मेरा एक राजनीति से जुड़ा हुआ वीडियो आया, क्योंकि बीच में मैं काफ़ी बिजी हो गया था और मुझे समय नहीं मिल पा रहा था राजनीति के ऊपर वीडियो बनाने का। तो आप सबका बहुत धन्यवाद।